तो दोस्तों अगर हम बात करें तो जो Apple का लॉन्च इवेंट है वो लीक हो गया है। और लीक पता है किसने किया है? खुद सीरी ने। और सीरी ने खुद लॉन्च जो इवेंट की जो डेट होती है वो रिवील कर दी है। अगले हफ्ते लॉन्च इवेंट है यार, मतलब तेरह तारीख, मतलब क्या सात दिन बाद जोड़ लो, अगले ट्यूसडे। हर बार जो Apple के लॉन्च इवेंट्स होते हैं ट्यूसडे को ही देखने को मिलते हैं। आज शाम को ऑफिशियल प्रेस रिलीज आपको देखने को मिल जाएगी और 26 April को देखने को मिल जाएगा Apple का नया लॉन्च इवेंट। और नए लॉन्च इवेंट के अंदर आपको पता पता है कौन कौन से इंटरेस्टिंग और नए नए प्रोडक्ट्स देखने को मिलने वाले हैं। iPad Pro देखने को मिलेगा जो कि Mini-led वाला होगा। इसके साथ ही आपको नए एयर टैग्स देखने को मिलेंगे, काफ़ी सही चीज़ हो जाती है। और इसी के साथ ही आपको काफ़ी सारी दूसरी चीज़ें भी देखने को मिल सकती है। अब काफ़ी इंटरेस्टिंग इवेंट होने वाला है। Apple अपना लॉन्च इवेंट करती है, जोर शोर से चीज़ अनाउंस करती है। और पिछली बार पता है Apple ने क्या करा था? Apple वालों ने जानबूझकर गलत लीक्स की जो इन्फॉर्मेशन थी वो फैलाई थी और लीकर को गलत इन्फॉर्मेशन मिल गई थी कि मार्च में इवेंट होने वाला है, जबकि मार्च में कभी इवेंट होना ही नहीं था। जानबूझ के सब लोग को उन्होंने ट्रोल कर दिया था। लेकिन अक्सर बार लग रहा है शायद 26 April को एक अच्छा सा इंटरेस्टिंग लॉन्च इवेंट देखने को मिल सकता है और काफ़ी अमेजिंग प्रोडक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। हालांकि Apple के प्रोडक्ट्स होते तो अच्छे, काफ़ी ज़्यादा रिलायबल भी होते हैं, ड्यूरेबल भी होते हैं, लेकिन यार बहुत महंगे होते हैं। देखते हैं कितने महंगी महंगी कितनी चीज़ें देखने को मिलती है। एयर टैग्स देखते हैं वो कितने का आता है, और नया iPad Pro जिसमें Mini-led और कहा जा रहा है जिसमें आपको फाइव जी भी देखने को मिलेगा, वो किस कीमत पे आता है, ये एक देखने वाली बात होगी। तो इसी के साथ ही अगली बार हम बात करते हैं तो iQOO 7 जो होता है ना, उसकी भी जो लॉन्च डेट है वो हमारे सामने आ चुकी है। मतलब मैं बता रहा हूँ iQOO 7 मिलेगा आपको अमेजन पे एक्सक्लूसिव, और iQOO 7 की लॉन्च डेट पता है कितनी है? 26 April. यानी कि आपको 26 April को देखने को मिलेगा नया iQOO 7, और उसके अंदर भी काफ़ी एक्साइटिंग चीज़ें देखने को मिल सकती है। यानी कि हमें पता है snapdragon 888 तो आने वाले, स्नैपड्रैगन 870 वाला iQOO 7 भी देखने को मिलेगा, तो हाँ ये भी काफ़ी सही चीज़ हो जाती है। और इंटरेस्टिंग बात यह कि यहाँ पे आपको एक स्पेशल डिस्प्ले चिप भी देखने को मिलेगी, इसमें M E M C H D R का कंट्रोल होगा। वैसे ये डिस्प्ले चिप किस तरीके से काम करती है इस पर वीडियो कल आने वाले Main Channel पे, so stay tune for that. लेकिन हाँ काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें होने वाली है। लेकिन ओवरऑल कहने का मतलब है कि जो फ्लैगशिप किलर वाली कैटेगरी होती है ना, वहाँ पे आपको काफ़ी तगड़ा फोन देखने को मिलने वाला है, काफ़ी सही हो जाता है। बिलो फोर्टी थाउजेंड में स्नैपड्रैगन 888 और 870 वाले की देखना हो कि एक्जैक्टली कीमत क्या रहती है, क्योंकि लग रहा है कि आने वाले समय जो mi 11X होता है ना, उसके साथ ही बहुत ही अच्छे तरीके से कम्पीट कर सकता है। सो, देखते क्या रहता है। और इसी के साथ ही बात करते तो दुनिया भर में जो पीसी शिपमेंट्स की जो सेल्स होती है यार वो राइज अप कर गई है। क्यू वन ट्वेंटी ट्वेंटी वन में 84 मिलियन पीसीस बिकी है, पिछले साल की तुलना में 55.2% है। यार ये बहुत बड़ी चीज़ होती है कि डेस्कटॉप कंप्यूटर, लैपटॉप्स, इन सब की सेल इतनी तेज़ी से बढ़ रही है।
इसके अंदर नंबर वन पे जो कंपनी रही है ना वो रही आपकी लेनोवो, सेकंड पे जो कंपनी रही है वो रही है एचपी, थर्ड पे डेल, फोर्थ नंबर आता है Apple का जिन्होंने सबसे ज़्यादा ग्रोथ दिखाई है हंड्रेड परसेंट के ऊपर की, और एसर ग्रुप का भी इसमें नाम आता है। जी हाँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हो जाती है। लोग लग रहा है कि इस बार है ना धीरे धीरे दोबारा से कंप्यूटर्स लैपटॉप्स के ऊपर धीरे धीरे दोबारा से आकर्षित हो रहे हैं और वो नए नए से नए परचेज कर रहे हैं। हाँ, ज़रूरत भी है यार, धीरे धीरे टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है, लेकिन हाँ लैपटॉप कंप्यूटर एक ऐसी चीज़ होती है जो मोबाइल फ़ोन जैसा हरा कोई भी आदमी छः महीने साल भर डेढ़ साल में नहीं बदलता, तीन चार साल पाँच साल तक लोग इसे लगातार नॉर्मली तो यूज़ करते हैं, कुछ तो कुछ तो देखा है कम से कम दस दस साल भी एक ही लैपटॉप कंप्यूटर चलाते रहते हैं क्योंकि चलता रहता है, दिक्कत नहीं आती। लेकिन अब लग रहा है कि लोगों को लग रहा है कि धीरे धीरे इसमें भी अपग्रेड करने की ज़रूरत है। ई एम डी की टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है, इंटेल की टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है, Apple वाले खुद अपना एम वन लेके आ गए, तो शायद अब लोगों को रीज़न मिल रहा है अपग्रेड करने के लिए। और इसी के साथ ही बात करें तो आने वाले समय में आपको मोटोरोला की तरफ के दो नए फ़ोन देखने को मिल सकते हैं, यानी कि मैं बात करूँ Moto G60 और Moto G40 फ्यूजन की। ये दो फ़ोन है वो लीक हो चुके हैं, इमेजेस वगैरह लीक हो चुकी है, स्टफ लिस्टिंग ने कर दी थी लीक, और देखा तो उसके अंदर काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें होने वाली है, जिसकी एक सौ आठ मेगा पिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा, यहाँ पे स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी होने वाला है। मतलब अच्छे फ़ोन लग रहे हैं, एक्साइटिंग लग रहे हैं। प्राइसिंग क्या होगी इस पर डिपेंड करता है, क्योंकि मार्केट में ऑलरेडी कंपटीशन है। Redmi Note 10 series, Realme 8 series, क्या इनसे कम्पीट कर पाएंगे, क्योंकि ऑन पेपर स्पेसिफिकेशन काफ़ी सही है, स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी वगैरह सब आने वाला है, स्टॉक Android के साथ काफ़ी क्लियर डील साबित हो सकते हैं यहाँ पे। देखते क्या रहता है इसके अंदर। और इसी के साथ ही जो Xiaomi है ना वो दोबारा से Mi Pad launch करने का प्लान कर रही है, और Mi Pad होते हैं वो इंडिया में नहीं आते। इंडिया में सिर्फ एक ही Mi Pad आया था, उसके बाद से कोई सा नहीं आया, लेकिन Mi Pad 5 चाइना में लॉन्च हो सकता है, डायमेंसिटी 1200 प्रोसेसर और इसके अंदर आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश वाला डिस्प्ले और एट थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ Mi Pad 5 आ सकता है। देखते हैं किस तरीके का रहता है। काफ़ी लंबे समय से Xiaomi के Mi Pads आपको देखने को नहीं मिले हैं। यहाँ पे लीक्स रूमर्स काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं, फिर भी देखते हैं। उम्मीद है कि जो कंपनी है जो बाहर आपके अच्छे अच्छे टैबलेट्स बना रही है वो यार इंडिया में भी लेके आए, क्योंकि इंडिया में भी लग रहा है कि टैबलेट्स की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे देखा तो इंडिया में अभी अच्छी जो कंपनीज के जो टैबलेट्स मिलते हैं वो लेनोवो के होते हैं और आपको सैमसंग के देखने को मिलते हैं। तो हाँ, यहाँ पे एक बात खत्म हो जाती है। और इसी के साथ ही बात करें तो जो वीवो के फ़ोन्स हैं ना, उसके साथ थोड़ा सा पंगा हो गया था, यानी कि वीवो का एक वाई ट्वेंटी फ़ोन है, उसने हांगकांग जाने वाली एयर कार्गो वाली फ़्लाइट के अंदर जो बॉक्सेस रखे थे वहाँ पे आग पकड़ ली थी और काफ़ी जो बड़ा स्लॉट था वो वहाँ पे मतलब तबाह हो गया, जल के राख हो गया। और इस चक्कर से वीवो के जो फ़ोन जो कार्गो प्लेन के अंदर जाते हैं उसके ऊपर एक छोटा सा बैन लग चुका है कि वीवो के जो वाई ट्वेंटी सीरीज़ के जो कुछ फ़ोन्स हैं ये अब कार्गो प्लेन के अंदर ट्रैवल नहीं करेंगे, क्योंकि फ़्लाइट के अंदर वो जो रहता है ना आपकी सिक्योरिटी और जो सेफ्टी रहती है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। लेकिन क्या इसका इंडिया पे कोई इंपैक्ट पड़ेगा? बिल्कुल नहीं। इंडिया में जितने भी वीवो के फ़ोन्स मिलते हैं वो सब इंडिया के अंदर ही बनते हैं और इंडिया के अंदर ही सोर्स किए जाते हैं उनके मेजोरिटी कंपोनेंट्स। तो इंडिया में वीवो के फ़ोन्स के ऊपर कोई इंपैक्ट पड़ने नहीं वाला। अगर आप लोग सोच रहे हो कि वीवो का फ़ोन आपका है वो भी फट जाएगा, तो जी नहीं, ऐसा नहीं होने वाला। कोई एक बैच के अंदर कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम होगी जिसके कारण इशू हुआ है, देखते हैं क्या रहता है। ये अभी हांगकांग के अंदर जो फ्लाइट्स वगैरह ट्रैवल करती है, सिर्फ वहीं पर ये बैन जो है वो लिमिटेड है। इंडिया में इसका जो कोई इंपैक्ट होता है ना वो आपको अभी यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। फिर भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आप जो आपको देखने को मिल रही है यहाँ पे। इसके साथ ही चलिए बात करते हैं आप लोग कुछ कमेंट्स के बारे में। तो यहाँ पे पलमते मीडिया वर्क एंटरटेनमेंट का सवाल है कि मी इलेवन एक्स से ज़्यादा एक्सपेक्ट करना नहीं चाहिए, प्राइस ज़्यादा हो सकती है। एग्जैक्टली मी इलेवन एक्स का प्राइस बहुत क्लियर होने वाला है, जो मुझे पता है पच्चीस हज़ार से लेके तीस हज़ार के बीच इसका प्राइस पहुँच सकता है। लेकिन मी इलेवन एक्स के अंदर जो एक्सपेक्टेशन होती है ना वो थोड़ी लो हो सकती है, क्योंकि वहाँ पे मेन खेल होगा प्रोसेसर का, लेकिन वहाँ पे कुछ जगह कॉस्ट कटिंग की गई है। जैसे कि आपको बताऊं कि लोग मतलब इतने महंगे फ़ोन के अंदर अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर तो एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन उसके अंदर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर आने वाला है, थोड़ी सी छोटी बैटरी देखने को मिलेगी, फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी, लेकिन हाँ कोई भी एक्सट्रीम पचास वॉट है उसके ऊपर ये फास्ट चार्जिंग नहीं, सिर्फ थर्टी थ्री वॉट की जो रेगुलर चार्जिंग होती है वही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। कैमरे में भी मैक्रो डेप्थ का खेल होगा, यहाँ पे आपको कोई भी आपको वो टेलीफोटो जूम लेंस तो देखने को मिलेगा ही नहीं मिलेगा, ना ही Main कैमरा में ओ I S. तो हाँ कुछ जगह कॉस्ट कटिंग करके जो Xiaomi है ना, मतलब ऐसी चिंदीगिरी हरकतें करके कीमतें कम लाने की कोशिश कर रहा है अपने प्रोडक्ट की, ताकि कॉम्पिटिशन सबसे सस्ता बना दे। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको पैसे बचा के इस प्रोसेसर के ऊपर फोकस करके फ़ोन लेना है, या फिर थोड़ा सा अगर आप पैसा ज़्यादा दे सकते हो तो हो सकता है अपकमिंग iQOO 7 में आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाए, तो वो उस हिसाब से काफ़ी अच्छी डील बना देता है। मतलब ये हो सकता है शायद iQOO 7 की कीमत थोड़ी सी ज़्यादा हो जाए, लेकिन ओवरऑल आपको शायद एक बेटर प्रोडक्ट देखने को मिल जाए, क्या पता। यहाँ मी इलेवन एक्स की तो देखा है तो प्राइस टू परफॉर्मेंस का अगर मैं रेशो लूँ ना, वहाँ पे वो एक अनबीटेबल किंग होने वाला है। इसके साथ ही बात करें अगला जो सवाल है ना वो है रितेश भाई को पूछ रहे हैं कि iQOO 7 में 120 वॉट का चार्जर आएगा या नहीं। नहीं आने वाला, 120 वॉट नहीं आएगा, 66 वॉट अभी हमें पता चला वही आने वाला है, वो भी iQOO 7 के लेजेंड एडिशन में। और अभी भी हमें ये पता नहीं है कि iQOO 7 में कौन सा चार्जर आएगा। रिपोर्ट्स बताती है कि 55 वॉट का आएगा, क्योंकि iQOO 3 में भी 55 वॉट का तो, और हो सकता है iQOO 7 जो लेजेंड एडिशन है वहाँ पे snapdragon 888 और 66 वॉट की चार्जिंग और डिज़ाइन, सिर्फ ये दो तीन चीज़ों का ही फ़र्क होगा, बाकी दोनों ही फ़ोन काफ़ी हद तक सिमिलर देखने को मिलेंगे। देखते हैं क्या चीज़ें रहती है इसके अंदर। 26 अप्रैल का इंतजार करते हैं, उसके बाद देखेंगे। तो दोस्तों ये खत्म होते हैं आप लोगों के सवाल। ऐसे ही अगर आपको कोई दूसरा सवाल तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन खोला, कुछ जो पूछना है पूछ सकते हैं। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। वीडियो पसंद आता तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.